हेलो दोस्तों, नमस्कार, जय हिंद, जय श्री राम, हर हर महादेव। कैसे हैं आप सब दोस्तों? मेरा नाम है आशीष और मैं स्वागत करता हूं आप लोगों का आपके अपने इस यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है bharat darshan with ashish। दोस्तों भारत दर्शन की इस कड़ी में आज हम आपको दिखाने वाले हैं अपना रामपुरा। जी हाँ दोस्तों, अभी आज की इस वीडियो में हम आपको दिखाने वाले हैं रामपुरा और देने वाले हैं रामपुरा के बारे में पूरी जानकारी। तो दोस्तों आप लोगों की जानकारी के लिए बता देते हैं कि ये जो रामपुरा है दोस्तों, ये jalaun जिले का एक छोटा सा कस्बा है और ये madhaugarh तहसील में पड़ता है। रामपुरा एक थाना है और एक ब्लॉक भी है। दोस्तों आप लोगों की जानकारी के लिए बता देते हैं कि आज की इस वीडियो में हम रामपुरा से संबंधित लगभग हर विषय के बारे में बात करने वाले हैं। तो दोस्तों बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए bharat darshan with ashish। दोस्तों आप लोगों की जानकारी के लिए बता देते हैं कि जो रामपुरा नगर है इसकी स्थापना राजा राम शाह जी ने की थी, तो उन्हीं के नाम पर दोस्तों इस जगह का नाम रामपुरा पड़ा है। अभी हम जहां पर खड़े होकर के वीडियो शूट कर रहे हैं ये जगह है रामपुरा की टीयर स्टैंड, जहां से आपके लिए सभी जगह के लिए बराबर साधन उपलब्ध रहते हैं, कहीं पर भी आपको जाना हो तो। दोस्तों जैसे ही हम रामपुरा जो का जो टीयर स्टैंड है, इस टीयर स्टैंड से हम madhaugarh की तरफ जाना प्रारंभ करते हैं तो वहाँ पर सबसे पहले दाहिनी तरफ अपना रामपुरा थाना पड़ता है और जैसे ही मैं थोड़ा और आगे बढ़ते हैं तो जो आप इंडियन ऑयल का पेट्रोल पंप देख रहे हैं बाईं तरफ पड़ता है इंडियन ऑयल का पेट्रोल पंप, और जैसे ही थोड़ा और आगे बढ़ते हैं तो वहाँ पर अपनी बाजार लगती है। तो दोस्तों आप लोगों की अब हम जानकारी के लिए बता देते हैं कि जैसे जैसे हम आगे बढ़ रहे हैं तो रामपुरा के बारे में आपको जानकारी भी दिखा देते हैं। और ये जो अभी आप सामने देख रहे हैं दोस्तों, ये है रामपुरा की इंडियन बैंक, जो कि अब यहाँ से हट करके थोड़ा आगे होली मोड़ में जा चुकी है। तो दोस्तों अब बात करते हैं रामपुरा की स्थिति की, तो ये jalaun जिले से लगभग 35 किलोमीटर और madhaugarh तहसील से लगभग 10 किलोमीटर है। दोस्तों रामपुरा की जो सीमा है वह औरैया जिला और इटावा जिला और मध्य प्रदेश के भिंड जिले से मिलती है। दोस्तों आप लोगों की जानकारी के लिए बता देते हैं कि रामपुरा में एक किला भी है जो rampura fort के नाम से काफी ज्यादा फेमस है। दोस्तों थोड़ी सी बात कर लेते हैं किले के बारे में। तो दोस्तों ये किला काफी प्राचीन किला है, ये किला लगभग 400 से 500 साल पुराना है। दोस्तों रामपुरा की खासियत बताने के लिए ये किला ही काफी है। इस किले का निर्माण कछवाहा राजपूतों ने करवाया था। इस किले के पहले राजा राजा जसवंत सिंह जी थे, जिन्होंने 1619 में लगभग मुगल बादशाह जहांगीर से सनद प्राप्त किया था। दोस्तों आप लोगों की जानकारी के लिए बता देते हैं कि इस किले के जो अंतिम शासक थे राजा चित्तर सिंह जी थे। किले का जो मालिकाना है कि वो केशवेंद्र जी के पास है। दोस्तों रामपुरा के जंगलों में काफी प्रसिद्ध भैरव बाबा का मंदिर स्थित है, जो कि पहुज नदी के किनारे एक पहाड़ी पर है। दोस्तों ये बहुत ही प्रसिद्ध और प्राचीन मंदिर है। इस मंदिर में हर रविवार के दिन विशाल भंडारे का आयोजन किया जाता है। यहाँ पर बहुत दूर दूर से भक्त बाबा भैरव जी के दर्शन करने के लिए आते रहते हैं। दोस्तों रामपुरा में कई धार्मिक स्थल हैं इनमें से प्रमुख मंदिर हैं भैरव जी का मंदिर, काली माता मंदिर, संकट मोचन हनुमान जी का मंदिर, बड़ी माता मंदिर। और यहाँ के दोस्तों ये जो मैंने अभी नाम बताया प्रसिद्ध मंदिर है। अभी हम चल रहे हैं दोस्तों, ये जो है ये मेन मार्केट की ओर रास्ता जाता है, ठीक है। अभी फ़िलहाल जो करवा चौथ आने वाला तो उसी से संबंधित यहाँ पर देख सकते हैं आप, दुकानें काफ़ी सजी हुई हैं, काफ़ी दुकानें भरी हुई हैं। दोस्तों आप लोगों की जानकारी के लिए बता देते हैं कि संकट मोचन का मंदिर जो है यहाँ पर का, काफ़ी प्रसिद्ध मंदिर है और यहाँ पर बुढ़वा मंगल के दिन काफ़ी बड़ा मेला लगता है। यह एक काफ़ी प्राचीन मंदिर है और बुढ़वा मंगल के दिन यहाँ पर काफ़ी संख्या में श्रद्धालु बड़ी दूर दूर से यहाँ पर आते हैं। दोस्तों रामपुरा में एक बाजार है जो सोमवार और शुक्रवार को लगती है। rampura ki bajar नदिया पार के लोगों के लिए जरूरत का हर सामान उपलब्ध कराती है। rampura ki bajar करने रामपुरा से लगभग 20 से 25 किलोमीटर दूर से भी आदमी यहाँ पर आते रहते हैं, क्योंकि यहाँ आसपास कोई दूसरी बाजार नहीं है, जिसके कारण यहाँ के बाजार हमेशा भरे रहते हैं। दोस्तों रामपुरा में फेमस बराही का मेला भी लगता है। यह मेला भी रामपुरा की बाजार वाली जगह के बगल में ही लगता है, जिससे लोगों को खरीदारी करने में आसानी होती है। यह मेला दोस्तों लगभग एक महीने लगता है। इस मेले में आपको ज़रूरत का लगभग हर सामान मिल जाता है। तो दोस्तों अभी आपको हम लेकर के चलते हैं रामपुरा का जो ब्लॉक है, ब्लॉक के अंदर हम प्रवेश कर चुके हैं। देख सकते हैं ये रामपुरा का ब्लॉक है और अभी ब्लॉक को थोड़ा हम अंदर से भी दिखा देते हैं। तो जो यहाँ पर जो भी सरकारी काम या वगैरह से कुछ जो काम होते हैं वो यहीं पर होते हैं। ये रामपुरा का अपना ब्लॉक है। तो दोस्तों अभी हम बात कर रहे थे मेले की, जो बराही का मेला लगता है। दोस्तों ये बराही का मेला जो है लगभग दिसंबर के आसपास लगता है और पूरे एक महीने लगता है। इस मेले में बड़े बड़े झूले और कई तरीके के मनोरंजन के साधन भी आते हैं। तो इन सब चीज़ों का जो यहाँ के निवासी काफ़ी भरपूर मात्रा में लुत्फ उठाते हैं। दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं थोड़ी सी एजुकेशन के बारे में। तो यहाँ के जो फेमस स्कूल हैं दोस्तों वो है सरस्वती ज्ञान मंदिर, Raja Chittar Singh Judev inter college, Samar Singh inter college, यहाँ के कुछ फेमस स्कूल है। कंप्यूटर की जानकारी भी यहाँ पर कुछ कंप्यूटर सेंटर में दी जाती है जो बच्चों को आज की टेक्नोलॉजी से जोड़ते हैं। तो अभी फ़िलहाल जो दोस्तों चल रहे हैं हम, ये जो किला रोड है, किले रोड पर चल रहे हैं। चलिए दोस्तों आप लोगों की जानकारी के लिए बता देते हैं कि जैसे हम अभी ब्लॉक आपको दिखाया था, तो जैसे हम ब्लॉक से बाहर निकलते हैं तो ये आर्यावर्त बैंक मिलती है। आर्यावर्त बैंक काफ़ी पुरानी बैंक है यहाँ की। तो अब हम चल रहे हैं दोस्तों मार्केट के अंदर की तरफ। तो फिलहाल आज का दो जो दिन है दोस्तों वो शुक्रवार का दिन है और यहाँ पर शुक्रवार और सोमवार को जैसा कि मैंने पहले भी बताया कि यहाँ पर बाजार लगती है, तो उसकी वजह से थोड़ी यहाँ पर भीड़ भाड़ हो सकती है आगे। फिलहाल अभी काफ़ी सुबह है इसलिए यहाँ पर भीड़ भाड़ कम होगी, क्योंकि मैं थोड़ा जल्दी आ गया था। तो अभी हम चल रहे हैं मेन मार्केट की तरफ।
तो जो रामपुरा की जो मेन मार्केट है, यहाँ पर आप जो डेली यूज का सामान होता है काफ़ी ज़्यादा भीड़ लगती है यहाँ पर। और अभी इस टाइम पे दोस्तों हम चल रहे हैं। अच्छा, आप लोगों की जानकारी के थोड़े हम ये भी बता देते हैं कि यहाँ पर दोस्तों जो बुक स्टॉल है, तो यहाँ पर के रामपुरा के जो फेमस बुक स्टॉल है वो दो फेमस बुक स्टॉल हैं। एक है अश्वनी जी का और दूसरा है दोस्तों गुप्ता जी का। तो जो दो बुक स्टॉल है काफ़ी फेमस है। यहाँ पर आपको हर तरीके की किताबें और स्टेशनरी का सामान मिल जाता है, जिससे कि आप लोगों को या यहाँ के निवासियों को, यहाँ के जो छात्र हैं उनको कोई भी दिक्कत नहीं आती। ज़्यादातर सभी सामान इन दोनों दुकानों में बराबर उपलब्ध रहते हैं। तो अभी दोस्तों हम चल रहे हैं, ये जो गली है इस गली को दोस्तों सुनारों की गली बोलते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो भी सोने चांदी से रिलेटेड सामान मिलते हैं वो इस गली में मिलते हैं। देख सकते हैं आप लोग, ये सुनारों वाली गली है और इसी गली में दोस्तों गुप्ता जी की और अश्विनी जी की दुकान है। तो आप कभी भी आइए तो इनकी दुकान पर जरूर जाइएगा। दोस्तों आप लोगों की जानकारी के लिए बता देते हैं कि रामपुरा में निनावली रोड पर एक सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र भी है, जहां पर रामपुरा के साथ साथ में आसपास के जो गांव हैं, नदिया पार के गांव हैं, वहां के लोग भी यहां पर आकर के अपना इलाज कराते हैं और इस स्वास्थ्य केंद्र का लाभ उठाते हैं। चलिए तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए BHARAT DARSHAN WITH ASHISH। दोस्तों वैसे तो मैंने इस वीडियो में रामपुरा की संपूर्ण जानकारी देने की कोशिश की है, फिर भी अगर कुछ छूट गया हो तो प्लीज़ कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। अगर हो सकेगा तो उसको हम अगले वीडियो में पूरा करने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करके हमें बताएं कि वीडियो का कौन सा पार्ट आपको अच्छा लगा। और अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप लोग हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके हमारा सपोर्ट करें, जिससे कि हम आप लोगों के लिए ऐसे ही मनोरंजक वीडियो लेकर के आते रहें। धन्यवाद।